नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Easy Study में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। और इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब कर दें ताकि रोज़ आने वाले वीडियो के अपडेट्स सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम के मंदिर स्थापित हुए? तो इसका उत्तर है पल्लव राजवंश के दौरान। अगला प्रश्न है, दीर्घनिकाय किस पिटक का खंड है? तो ये सुत्त पिटक, सुत्त पिटक का खंड है। अगला प्रश्न है, अशोक काल में आहूत बौद्ध संगीति का अध्यक्ष कौन था? उत्तर मोगलीपुत्र तिष्म। प्रश्न है, वनमाली एवं कालीबंगा में सैंधव संस्कृति की किन दो अवस्थाओं के अवशेष मिले हैं? इसका उत्तर है हड़प्पा पूर्ण एवं हड़प्पाकालीन संस्कृति के। अगला प्रश्न है, यवनिका किसके लिए प्रयोग किए जाने वाला यूनानी शब्द है? उत्तर संस्कृति के नाटकों में पटाक्षेप के लिए। अगला प्रश्न है, समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन था? उत्तर हरिसेन। अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र का पतन एवं कन्नौज का उत्थान गुप्तकाल के किस चरण में हुआ था? उत्तर अंतिम चरण में। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध ने किस शासक के राज्यकाल में निर्वाचन प्राप्त किया? उत्तर अजातशत्रु के शासनकाल में। अगला प्रश्न, भारत में प्रचलित सबसे पहले सिक्के किस प्रकार के थे? उत्तर नतशलाका। अगला प्रश्न, इतिहास प्रसिद्ध सिकंदर और दारा के युद्ध में सिकंदर और दारा कहाँ के राजा थे? उत्तर क्रमशः यूनान व ईरान के। अगला प्रश्न है, पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों का सेनापति कौन था? उत्तर सदाशिव राव राय भाऊ। काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के टका और जीतल जारी किए? इसका उत्तर है इल्तुतमिश।
अगला प्रश्न, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? उत्तर, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जो बाद में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना? तो इसका उत्तर है क्लीमेंट एटली। अगला प्रश्न है, बौद्ध को किन तीन प्रमुख नामों से जाना जाता है? उत्तर, बुद्ध, तथागत और शाक्यमुनि नामों से। अगला प्रश्न है, समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन था? हरिसेन। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत में प्रणाली का प्रारंभ किस शासन ने किया था? किस शासक ने किया था? उत्तर, इल्तुतमिश ने। अगला प्रश्न है, अरबी भाषा में लिखी गई पुस्तक तहकीकात हिंद किसकी कृति है? उत्तर, अलबरूनी की। अगला प्रश्न, अकबर की भू राजस्व व्यवस्था के प्रवर्तक कौन थे? उत्तर, टोडरमल। अगला प्रश्न है, जहांगीर के शासनकाल में असमत बेगम, एतमादुद्दौला तथा आसफ खां किस गुट के प्रमुख सदस्य थे? उत्तर, नूरजहां के गुट के। अगला प्रश्न, सर्वाधिक हिंदू मनसबदार किस मुगल सम्राट के शासनकाल में थे? तो इसका उत्तर है औरंगजेब के शासनकाल में। अगला प्रश्न है, खैर उल मजलिस का लेखक कौन है? उत्तर, हमीद कलंदर। अगला प्रश्न, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब तथा किस वायसराय के समय पारित में पारित हुआ? किस वायसराय के समय में पारित हुआ? उत्तर, अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी को लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में। अगला प्रश्न है, अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि कौन थे? उत्तर, अब्दुल रहीम खान खाना। अगला प्रश्न है, मलिक काफूर के विरुद्ध लड़ने वाले वारंगल के काकतीय शासक थे? उत्तर, प्रताप रुद्रदेव।
अगला प्रश्न है, किस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? उत्तर, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, सामवेद का प्रथम दृष्टा वेदव्यास के किस शिष्य को माना जाता है? उत्तर, जैमिनी को। अगला प्रश्न, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में है? उत्तर, ब्राह्मी लिपि में। अगला प्रश्न है, किस बौद्ध ग्रंथ से यह पता चलता है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व सोलह महाजनपद क्षेत्रीय राज विद्यमान थे? उत्तर, अंगुत्तर निकाय। अगला प्रश्न, किसने लिखा है कि ब्राह्मण की परीक्षा तुला से, क्षत्रिय की अग्नि से, वैश्य की जल से तथा शूद्र की विष से की जानी चाहिए? ब्राह्मिहिर। इसका उत्तर ब्राह्मिहिर है। अगला प्रश्न है, ब्राह्मिहिर ने अपनी किस पुस्तक में चारों वर्णों के लिए अलग अलग न्याय कसौटियों का विधान किया है? उत्तर, बृहत संहिता। अगला प्रश्न है, मुहम्मद तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में दक्षिणी भारत में किस दो विशाल स्वतंत्र राज्यों का उदय हुआ? उत्तर, विजयनगर तथा बहमनी साम्राज्य का। अगला प्रश्न, खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? उत्तर, बाबर। अगला प्रश्न है, दास वंश को समाप्त कर खिलजी वंश की आधारशिला रखने वाला खिलजी वंश का शासक कौन था? उत्तर, जलालुद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? उत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का भी निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है, भारत पर आक्रमण करने के लिए 1524 ईस्वी में बाबर को लोदी वंश के किन दो सरदारों ने आमंत्रित किया था? उत्तर, आलम खान लोदी और दौलत खान लोदी ने। अगला प्रश्न, सत्रह सौ सत्तावन में अलीनगर की संधि किन किन के मध्य हुई थी? उत्तर, सिराजुद्दौला और क्लाइव के मध्य।
अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने राजधानी दिल्ली से बदलकर दौलताबाद करने का फैसला किया था? उत्तर, मुहम्मद बिन तुगलक ने। अगला प्रश्न, दीवाने कोही जिसकी स्थापना मुहम्मद बिन तुगलक ने की थी, किस विषय से संबंधित था? उत्तर, कृषि से। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाने की अनुमति देने वाला मुगल शासक कौन था? उत्तर, जहांगीर। अगला प्रश्न, 1878 के वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट का अभिप्राय था भारतीय भाषाओं में समाचार पत्रों का प्रकाशन रोकना। अगला प्रश्न है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? उत्तर, ज्योतिबा फूले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशावर किस सम्राट के शासनकाल में बौद्ध सभ्यता को प्रसिद्ध केंद्र था? उत्तर, कनिष्क के शासनकाल में। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।